हेलो गाइस, स्वागत है आप लोगों का फिर से हमारे नई यूट्यूब चैनल डिसिप्लिन ट्रेडर पे। तो गाइस, आज मैं आप लोगों को sharekhan app से ट्रेडिंग कैसे करते हैं और वहां से एग्जिट कैसे होते हैं, ये लाइव आज मैं आप लोगों को दिखाने वाला हूं और सिखाने वाला हूं। तो वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग होगा, आप लोगों को वीडियो पे अंत तक बने रहना है। अगर आप लोग sharekhan app से अपना डीमैट अकाउंट ओपन कराए हैं और आप लोगों को ट्रेडिंग करने नहीं आ रहा है तो ये वीडियो आपके लिए है। ये वीडियो पे आप लोगों को अंत तक बने रहना है, आप लोगों को ट्रेडिंग करने आ जाएगा और वहाँ से एग्जिट करने भी आ जाएगा। ओके, तो ध्यान से आप लोगों को ये वीडियो देखना है। और दूसरी चीज़, अगर आप लोग stock market सीखना चाहते हैं, बेसिक से एडवांस तक आप लोग stock market सीखना चाहते हैं, तो आप लोग डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे जाइए, मेरा वहाँ आपको नंबर मिल जाएगा। उस नंबर पे आप लोग कनेक्ट हो सकते हैं, व्हाट्सअप कर सकते हैं, कॉल कर सकते हैं और आप हमारा ऑनलाइन क्लास ज्वाइन कर सकते हैं। क्लास जूम ऐप पे होती है, सारा कुछ सिखाया जाएगा आपको बेसिक से एडवांस तक, इंट्राडे ऑप्शंस वगैरह सारा कुछ। ओके, तो अगर आप लोग इंटरेस्टेड होंगे तो आप लोग मुझे कॉल और मैसेज करिएगा और मैं आप लोगों को stock market कंप्लीट सिखाऊंगा। तो चलिए अब हम बिना किसी देरी के ये वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो आज के वीडियो पे हम क्या सीखने वाले हैं, इंट्राडे ट्रेडिंग सीखना चाह रहे हैं। ओके, तो देखिए आप जैसे ही अपने ऐप लॉगिन करते हैं आपको कुछ इस टाइप का इंटरफेस दिखाई देता है। ओके, इधर आपको थ्री डॉट वगैरह ये सारा कुछ आपको दिखाई देगा। आप फंड वगैरह सारा कुछ ऐड कर लिए होंगे। ओके, अब आप नीचे में देखेंगे आपको overview, market watch, trade quote, reports, portfolio and more का ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा। ओके, तो आपको क्या क्लिक करना है, ट्रेड कोट को क्लिक करना है। ओके, तो ये हम नीचे ट्रेड कोट को क्लिक कर दिए। उसके बाद ये सर्च का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, उसके नीचे all equity, derivative, mutual funds ये सब हमको दिखाई दे रहा है। तो अभी इस वीडियो पे हम क्या करने वाले हैं, इंट्राडे ट्रेडिंग करने वाले हैं। तो हम क्या करेंगे, सिंपल इक्विटी मार्केट को क्लिक कर देंगे। इक्विटी मार्केट को क्लिक करने के बाद यहाँ आपको सर्च कर देना है जो भी स्टॉक पे आप ट्रेडिंग करना चाहते हैं उसको। तो अभी हम टाटा स्टील पे ट्रेड करना चाहते हैं, इसलिए हम सिंपल टाटा स्टील यहाँ सर्च कर देंगे। ओके, तो ये हम सिंपल एक कंपनी भी आ गया टाटा स्टील, उसी को हम सिंपल क्लिक कर देंगे। ओके, क्लिक करने के बाद कुछ इस टाइप का इंटरफेस हमको दिखाई देगा, बाय और सेल का ऑप्शन हमको दिखाई देगा। तो चूंकि इस वीडियो पे हमारे व्यू है बाइंग के साइड का, तो हम क्या करेंगे, सिंपल बाय के ऑप्शंस को क्लिक कर देंगे। ओके, बाय के ऑप्शंस को क्लिक करेंगे, उसके बाद कुछ इस टाइप का हमको इंटरफेस दिखाई देगा। टॉप पे आपको N S E, B S E, F N O आपको दिखाई दे रहा होगा, तो आपको सिंपल एन एस ई रखना है। उसके बाद ये एक्शंस पे आपको बाई का ऑप्शंस ऐड करना है। ऑर्डर टाइप पे आपका नॉर्मल रहेगा, यहाँ आप क्वांटिटी ऐड कर सकते हैं, अपने फंड के हिसाब से आप क्वांटिटी यहाँ ऐड कर सकते हैं। तो अभी हम चीज़ें सीख रहे हैं, इसलिए हम सिंपल एक क्वांटिटी या एक शेयर बाय करना चाहते हैं। डिस्क्लोज क्वांटिटी आपका जीरो रहेगा, ये प्राइस भी आपको जीरो कर देना है। और ऐसा क्यों कर रहा हूँ मैं नेक्स्ट वीडियो पे बताऊंगा कि प्राइस को क्यों जीरो किया। ट्रिगर प्राइस भी आपका जीरो रहेगा, वैलिडिटी आपका जीएफडी रहेगा। अब आपको इधर कुछ भी नहीं करना है, सिंपल आपको प्लेस ऑर्डर के ऑप्शंस को क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको कंफर्म के ऑप्शंस को क्लिक कर देना है।
आपको ऑर्डर जो है मार्केट पे प्लेस हो गया। आप देख पा रहे हैं यहाँ लिखा हुआ है Tata Steel order has been submitted, please check order status in order book. Okay, तो ऑर्डर बुक अगर हम क्लिक करेंगे तो हम देख सकते हैं कि हमने कहाँ पे अपना ऑर्डर जो है मार्केट पे प्लेस किया हुआ है। देखिए हमने कौन सा रेंज पे एंट्री किया है, हमने एक सौ चौंतीस रुपया पाँच पैसे के रेंज पे एंट्री किया है। ओके, अब हम देखना चाहते हैं कि हमारा प्रॉफिट एंड लॉस कहाँ चल रहा है, तो ये आपको सिंपल ऑर्डर बुक को क्लिक करना है। ऑर्डर बुक को क्लिक करने के बाद आपको ये नेट पोजीशन का ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा, इसी को आपको क्लिक करना है। और आप देख पा रहे हैं यहाँ आपका प्रॉफिट एंड लॉस चलना शुरू हो चुका है। ये देखिए आपको यहाँ प्रॉफिट एंड लॉस ऊपर पे दिखाई दे रहा होगा, total M T M P N L है ना, आपका अभी कुछ भी प्रॉफिट एंड लॉस नहीं हुआ है। ठीक है, देखिएगा अभी देखिए जीरो पॉइंट जीरो फाइव पैसे का लॉस दिखाई दे रहा था। ओके, तो इस टाइप से आपका प्रॉफिट एंड लॉस दिखाई देगा। अगर आप बड़े क्वांटिटी के साथ ट्रेड करेंगे तो आपको यहाँ बड़ा प्रॉफिट एंड लॉस दिखाई देगा। ओके, अब आपको लगता है कि मुझे यहाँ सफिशिएंट प्रॉफिट हो गया या मुझे सफिशिएंट लॉस हो गया, मुझे यहाँ से एग्जिट होना है। ओके, तो जो आपका प्रॉफिट एंड लॉस चलते रहेगा उसी को आपको सिंपल क्लिक करना है। ठीक है, तो ये मैंने इसको सिंपल क्लिक किया। क्लिक करने के बाद ये आप देख पा रहे हैं स्क्वायर ऑफ का ऑप्शन दिखाई दे रहा है। ठीक है, स्क्वायर ऑफ एनएसई, क्योंकि हमने एनएसई स्टॉक एक्सचेंज पर ट्रेड किया था, तो आपको क्या करना है, स्क्वायर ऑफ एनएसई ये सेकंड नंबर वाले को क्लिक करना है। ठीक है, क्लिक करने के बाद गाइस देखिए एनएसई ऑप्शंस, क्वांटिटी वगैरह सारा कुछ सेम रहेगा। ये आपको एक काम यहाँ ये करना है कि ये प्राइस जो दिखाई दे रहा है, ये प्राइस, उसको आपको क्या कर देना है, जीरो कर देना है। जीरो किए एंड आपको क्या करना है, प्लेस ऑर्डर के ऑप्शंस को क्लिक कर देना है। ये देखिए, ठीक है, and do not show this again, ये कर दीजिए एंड कंटिन्यू कर दीजिए। देखिए एंड कंफर्म। देखिए अब आप अपने ऑर्डर से क्लोज हो चुके हैं एंड आपका ऑर्डर जो है यहाँ से क्लोज हो चुका है एंड आप मार्केट से बाहर हो चुके हैं। चलिए एक बार चेक करते हैं हमारा ऑर्डर जो है क्लोज हुआ है कि नहीं हुआ है। तो अब क्या करेंगे, बैक करेंगे। अब आप देख पा रहे हैं आपका यहाँ प्रॉफिट एंड लॉस रुक चुका है और आपको जीरो पॉइंट जीरो फाइव पैसे का लॉस भी हो चुका है। ठीक है, तो इस टाइप से आप क्या करेंगे, ट्रेडिंग करेंगे। मैं आपको आज का मेरा ट्रेडिंग दिखाना चाहूँगा। ये डेरिवेटिव मार्केट पे मैं आऊँगा क्योंकि मैंने option trading किया था और ये नेट प्रॉफिट एंड लॉस आप देखेंगे आज के, ये देखिए मेरा प्रॉफिट है लगभग लगभग ढाई हज़ार का। ओके, डेरिवेटिव मार्केट पे अभी हमने क्या किया था, इक्विटी मार्केट पे इंट्राडे किया था, तो अभी हमको जीरो पॉइंट जीरो फाइव पैसे का लॉस हुआ है क्योंकि अभी हम चीज़ें सीख रहे थे इसलिए हमको छोटा लॉस हुआ है। ओके, तो इस टाइप से गाइस आप ट्रेडिंग करेंगे और कुछ भी क्वेरी होगी तो आप लोग मुझे व्हाट्सएप पे मैसेज करिए, कॉल करिए या आप लोग कमेंट बॉक्स पे कमेंट करिए, मैं सारा कुछ आप लोगों को सिखाऊंगा, एक्सप्लेन करूंगा। ओके, तो I hope आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा तो आप लोग हमारे चैनल को लाइक से सब्सक्राइब कीजिए, हमारे चैनल के साथ जुड़िए गाइस। चलिए बाय बाय, टेक केयर।